हेलो नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का फिर से स्वागत है अपने चैनल Ugipur Classes में। आज की स्टूडियो में प्यारे दोस्तों हम देखने वाले हैं, यह वीडियो आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट साबित होने वाला है। प्यारे दोस्तों मैंने सुपर थर्टी क्वेश्चन जो कि आपके इतिहास यानी सामाजिक विज्ञान से कुछ मैच करेगा प्यारे दोस्तों, और आपके लाइफ के लिए यह इंपॉर्टेंट क्लास है प्यारे दोस्तों। यदि आप किसी भी स्टेट मतलब कि गवर्नमेंट नौकरी का तैयारी करेंगे प्यारे दोस्तों, इन्हीं क्वेश्चनों का आपका सामना करना होता है, जो कि क्या होता है कि GK-GS के अंतर्गत आता है प्यारे दोस्तों। वैसे ही क्वेश्चन मैं लाया हूँ। फिलहाल मेरी कोशिश है कि यह क्लास आप लोगों को अच्छी लगे और इससे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और आपकी लाइफ के लिए बहुत अच्छा यह क्वेश्चन होगा प्यारे दोस्तों। यहाँ देखिए पहला क्वेश्चन आपके सामने दिया गया है जो कि पूछा जाता है, भारत में संविधान को कब स्वीकार किया गया था। प्यारे दोस्तों मतलब कि भारत का संविधान जब बना था तो उसे कब स्वीकार किया गया था। प्यारे दोस्तों आपके सामने उत्तर दिख रहा होगा, 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को क्या कर लिया गया था, स्वीकार कर लिया था। दूसरा क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा है प्यारे दोस्तों, क्या दिया है, भारत का संविधान कब लागू हुआ था। मतलब कि प्यारे दोस्तों भारत का संविधान कब लागू हुआ था, तो भारत का संविधान 26 जनवरी 1950 ईस्वी को लागू हुआ था। अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया है प्यारे दोस्तों, क्या दिया है, भारत के पहले राष्ट्रपति किसे चुना गया था। प्यारे दोस्तों तो भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को चुना गया था। कब चुना गया था, 24 जनवरी 1950 ईस्वी को भारत का क्या चुना गया था, राष्ट्रपति चुना गया था। अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया गया प्यारे दोस्तों, क्या दिया गया है, आपके सामने दिया गया है संविधान बनाने के लिए कितने कमेटियों को गठित किया गया था। तो संविधान बनने के लिए तेरह कमेटियों को गठित किया गया था। अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया प्यारे दोस्तों, क्या दिया है, राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया गया था। तो राष्ट्रीय ध्वज को प्यारे दोस्तों कब अपनाया गया था, 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को अपनाया गया था। कब अपनाया गया था, 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को अपनाया गया था राष्ट्रीय ध्वज को। छठवां क्वेश्चन आपके सामने प्यारे दोस्तों आ चुका है। छठवां क्वेश्चन क्या पूछा है, इसमें पूछा गया है भारत के राष्ट्रीय गान को कब अपनाया गया था। मतलब कि राष्ट्रीय गान को कब अपनाया गया था, 24 जनवरी 1950 ईस्वी को भारत के राष्ट्रीय गान को अपना लिया गया था। अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया है प्यारे दोस्तों, क्या दिया है, दिया है भारत में पहली बार महिला को मतदान देने का अधिकार, मतलब कि वोट, जिसे क्या कहते हैं वोट, वोट देने का अधिकार कब दिया गया था प्यारे दोस्तों। तो भारत में महिला को वोट देने का अधिकार 1926 ईस्वी में दिया गया था। कब दिया गया था, 1926 ईस्वी में दिया गया था। आठवां क्वेश्चन आपके सामने है जो कि आप देख सकते हैं। आठवां क्वेश्चन क्या दिया गया है, संविधान सभा की, संविधान सभा की मांग किसने की थी। संविधान सभा, सभा की प्यारे दोस्तों बहुत लोगों ने मांग की थी। महात्मा गांधी तथा जवाहरलाल नेहरू ने की थी। कब की थी, 1935 ईस्वी में संगठन का मांग की थी। 1935 ईस्वी में, 1935 ईस्वी में संविधान संगठन की मांग की थी। और प्यारे दोस्तों किसने किया था, महात्मा गांधी और जवाहरलाल नेहरू ने किया था। नौवां क्वेश्चन आपके सामने दिया है, भारतीय संविधान के पिता किसे कहा जाता है? तो भारतीय संविधान के पिता किसे कहा जाता है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को कहा जाता है। दसवां क्वेश्चन आपके सामने दिया है प्यारे दोस्तों, क्या दिया है? दसवां क्वेश्चन आपके सामने दिया है, क्या दिया है? संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? तो संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी और कहाँ हुई थी? यह बहुत चर्चित एवं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 9 दिसंबर 1946 ईस्वी को हुई थी। कब हुई थी? 9 दिसंबर 1946 ईस्वी को प्यारे दोस्तों हुई थी और नई दिल्ली में हुई थी। अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया है, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? मतलब कि आरबीआई रेपो रेट प्यारे दोस्तों इसकी इसकी स्थापना कब हुई थी? 1935 ईस्वी में आरबीआई यानी आरबीआई भारतीय रिजर्व बैंक, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना 1935 ईस्वी में की गई थी। तेरहवां क्वेश्चन आपके सामने दिया है, संविधान की प्रारूप बनाने में कितने दिन बहस चली थी? यानी कि जो हमारा संविधान बना है उसे बनाने के लिए प्यारे दोस्तों पूरे 114 दिन बहस चली थी। कितने दिन? 114 दिन क्या थी? बहस चली थी। अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया है प्यारे दोस्तों, चौदहवां क्वेश्चन। चौदहवां क्वेश्चन आपके सामने दिया है प्यारे दोस्तों, क्या दिया है? संविधान बनाने में कुल कितना समय लगा था? प्यारे दोस्तों संविधान बनाने में कुल कितना समय लगा था? दो वर्ष ग्यारह महीने अठारह दिन लगा था। कितना वर्ष लगा था? दो वर्ष, दो वर्ष अठारह महीने और अठारह दिन लगा था। दो वर्ष ग्यारह महीने अठारह दिन लगा था, आपके सामने दिख रहा है। आग की खोज किस काल में हुई थी प्यारे दोस्तों? पंद्रहवां क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा होगा। यहाँ देखिए, आग की खोज किसने किस काल में हुई थी? तो आग की खोज पहले मानव ने क्या किया था? प्राग ऐतिहासिक काल यानी पूरा पाषाण काल में आग की खोज की थी। इसमें मनुष्य क्या था? पढ़ा लिखा नहीं था। क्या था? पढ़ा लिखा नहीं था, अनपढ़ था। और यहाँ प्यारे दोस्तों, और उसमें कैसे मानव थे? आदि मानव थे, आखेट करते थे। अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया प्यारे दोस्तों, क्या दिया? मनुष्य ने सबसे पहले किस जानवरों को पाला था? किस जानवर को पाला था प्यारे दोस्तों? तो मनुष्य ने कुत्ता को पाला था, फिलहाल गाय को भी पाला था, भैंस को पाला था, लेकिन सबसे पहले किसको पाला था? तो कुत्ता को पाला था, इसीलिए किसे हो जाएगा? कुत्ता खो जाएगा। बकरी को भी पाला था, किसे पाला था? बकरी को भी पाला था, लेकिन आंसर आपको कुत्ता हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया गया प्यारे दोस्तों, सत्रहवां क्वेश्चन आपके सामने दिया है। सत्रहवां क्वेश्चन आपके सामने प्यारे दोस्तों क्या दिया गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं सत्रहवां क्वेश्चन, मनुष्य ने सबसे पहले किस धातु का प्रयोग किया था? तो मनुष्य ने सबसे पहले तांबे धातु का प्रयोग किया था। किसका किया था? तांबा धातु का प्रयोग किया था। और अठारहवां क्वेश्चन आपके सामने दिया है, भारत, भारत का सबसे प्राचीन ग्रंथ कौन सा था? तो भारत का सबसे प्राचीन ग्रंथ प्यारे दोस्तों वेद है। अगर पूछा जाए वेदों की कुल कितनी संख्या होती है प्यारे दोस्तों, वेदों की कुल संख्या चार होती है। कौन कौन से? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, ये वेदों की संख्या है। अगर आपसे पूछ लिया जाए सबसे पहले, सबसे पहले चावल की खेती कहाँ हुई थी प्यारे दोस्तों? कोल्डिवा में हुई थी। कहाँ हुई थी? कोल्डिवा में हुई थी। सवा क्वेश्चन आपके सामने दिया प्यारे दोस्तों, क्या दिया गया है?
भारत में यानी कि पहली बार खेती कहाँ की गई थी? पाकिस्तान में की थी। देश का नाम पूछे पाकिस्तान। किस गांव में की गई थी? मेहर गांव। और किसकी खेती की गई थी प्यारे दोस्तों? जौ और गेहूं की खेती की गई थी। किसकी खेती की गई थी? जौ और गेहूं की खेती की गई थी। अगर पूछ ले भारत का आकार कैसा है प्यारे दोस्तों, भारत का आकार चतुर्भुजाकार है। कैसा है? चतुर्भुजाकार है। तेईसवां क्वेश्चन आपके सामने दिया है, हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने की थी? तो हड़प्पा सभ्यता की खोज दयाराम साहनी ने की थी, 1921 ईस्वी में की थी। अगर पूछे भारत का आकार कैसा है तो भारत का आकार अभी मैंने बताया चतुर्भुजाकार। हड़प्पा सभ्यता की खोज भी मैंने बताया किसने की थी? दयाराम साहनी ने की थी। अगर मैं आपसे पूछूं चौबीसवां क्वेश्चन यहाँ शुरू होता है, महावीर स्वामी का जन्म। अगर जन्म पूछूं तो 1540 ईसा पूर्व वैशाली के कुंडा ग्राम में हुआ था। इनके माता का नाम सिद्धार्थ, इनके माता, इनके पिता का नाम सिद्धार्थ और माता का नाम त्रिशला देवी। और भाई का नाम पूछ ले तो भाई का नाम नंदीवर्धन। क्या था? भाई का नाम नंदीवर्धन तथा पुत्री का नाम क्या था? प्रियदर्शनी। और पत्नी का नाम क्या था? यशोधरा। पत्नी का नाम क्या था? यशोधरा। मौर्य वंश अगला आपके सामने दिया है, क्या दिया है? मौर्य वंश की स्थापना किसने की थी? तो मौर्य वंश की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी। अगर इनके चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री कौन थे? तो चाणक्य थे। कौन थे? चाणक्य थे। आप सभी जानते हैं। और सत्ताईसवां क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, क्या दिया है? सत्ताईसवां क्वेश्चन, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूं, इस नारे को किसने दिया था? तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी, यह इस नारे को किसने दिया था? नेताजी यानी सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया है, सूर्य के सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा है प्यारे दोस्तों? बुध और शुक्र दिया होता है। यहाँ पर सिर्फ मैंने बुध ग्रह लिखा है। और यहाँ दिया लाल ग्रह किसे कहा जाता है प्यारे दोस्तों? लाल ग्रह मंगल को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? लाल ग्रह किसे कहा जाता है? मंगल को कहा जाता है। तीसवां और लास्ट क्वेश्चन आज का प्यारे दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं नीला ग्रह किसे कहा जाता है? पृथ्वी को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? पृथ्वी को। क्लास अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। प्यारे दोस्तों कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, सर हाँ हमें ऐसी क्लासेस चाहिए, यदि चाहिए तो प्लीज़ हमें बता दीजिएगा। रेगुलर आपके, आपको छः बजे क्लास इसकी मिल जाएगी। प्यारे दोस्तों ऐसे ही तीस क्वेश्चन प्रतिदिन आपको मिलेंगे। यदि आप इन क्वेश्चनों को करने में इंटरेस्ट रखते हैं तो मैं आपको रोज़ यानी कि एवरी डे आपको प्रोवाइड करा दूंगा तीस question. Thanks for watching this video. जय हिंद, वंदे मातरम।